हेलो बच्चों, जैसा कि टॉपिक से डिसाइडेड है some important question asked by students, तो हम कुछ ऐसे टॉप कुछ ऐसे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे आज जो कि बच्चों द्वारा पूछा गया और उनको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम लोग लाइन बाय लाइन, कुछ ज़्यादा नहीं है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही है, चार पाँच ही है, ज़्यादा नहीं। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये थ्री डी का क्वेश्चन है। The equation of the line passing through the points, ये पास, ये लाइन है, इस लाइन की इक्वेशन निकालनी है, इसकी पासिंग पॉइंट दे रखी है minus three comma two comma minus four. अब बोला है ये लाइन जो है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस पे इक्वली इंक्लाइंड है, यानी कि ये लाइन समथिंग ऐसा होगा, ये ऐसा होगा कि ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तीनों इक्वल हैं। इसको आपको पता है बच्चों, अगर कॉन्सेप्ट पता है तो इसको पता है आपको, हम क्या बोलते हैं, अल्फा बोलते हैं, इसको बीटा और इसको गामा। सो इस केस में alpha equal beta equal gamma है। सो, हमारे पास एक रिलेशन होता है, रिलेशन क्या एक्चुअली क्या है, ये क्वेश्चन पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। The equation of the line passing through the point this and equally inclined to the axis, ये एक्सिस पे इक्वली इंक्लाइंड है। तो हमारे पास एक रिलेशन होता है जब एंगल पता हो, वो है cos square alpha plus cos square beta cos square gamma equal one. Since alpha beta gamma तीनों इक्वल है तो हम क्यों नहीं बीटा और गामा की जगह पे अल्फा लिख लें, तो ये हो गया cos square alpha cos square alpha cos square alpha equals to one. ये हो गया three cos square alpha equal one, cos square alpha equals to one by three, cos alpha की वैल्यू हो जाएगी one by root three. Clear है बच्चों? अब चाहो तो इसमें प्लस माइनस साइन भी डाल सकते हो, दो केसेस हो जाएंगे। अब बात करते हैं <clears throat> कि हम इक्वेशंस कैसे ड्रॉ करेंगे इस लाइन की। इस लाइन की इक्वेशन के लिए हमें क्या क्या चाहिए होता है, एक चाहिए होता है पासिंग पॉइंट, ये पासिंग पॉइंट है इसका, और एक चाहिए होता है डी आर। तो डी आर ये है, डी आर क्या होगा, डी आर लाइन का हो जाएगा plus minus one by root three comma plus minus one by root three plus minus one by root three, ये डी आर हो गया। पासिंग पॉइंट पता है, डी आर पता है, तो इस लाइन की इक्वेशन आराम से लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, कार्टेशियन फॉर्म में लिखते हैं, Cartesian form of equation of line. So देखो बच्चों, कार्टेशियन फॉर्म कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखते हैं x minus passing point, उसका x coordinate, पहला कोऑर्डिनेट माइनस थ्री था, अपॉन इसका डी आर, डी आर क्या था, plus minus one by root three, y minus passing point upon इसका D R, z plus four हो जाएगा, minus of minus four plus four हो जाएगा, plus minus one upon root three equals to lambda. अब ये सिंस तीनों इक्वल है तो रेशियो इसके इक्वल है तो रेशियो को हटा सकते हैं हम लोग, है ना, ये हटा दिया। तो आंसर क्या आया वो देख लेते हैं, x plus three equal y minus two equal z plus four, ये हो गया आंसर। अगर क्वेश्चन में देखो तो ये I think B part है, बी इज द आंसर। अब बच्चों बात ये आती है कि इतना बड़ा सॉल्यूशन तो नहीं होगा ना उसका ऑब्जेक्टिव का, तो आप ठीक समझ रहे हैं, इसको मैंने एलाबरेट करके समझाया है। आप चाहते तो ये स्टेप आप डायरेक्ट निकाल सकते थे, और बहुत सारे क्वेश्चन में ये यूज हुआ है। अगर थ्री डी आपने किया है या वेक्टर किया है तो उसमें ये डायरेक्ट क्वेश्चन यूज हुआ कि कोई भी लाइन की डी आर निकालनी है जो इक्वली इंक्लाइंड है तो उसका आंसर यही होता था, cos alpha cos alpha cos alpha, यानी कॉस अल्फा तीनों इक्वल हो जाएंगे, one by root three, one by root three, one by root three plus minus. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन को देखते हैं बच्चों, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर टू है, one, uh, minus one to one integration three x square one plus four to power ten x d x. ये क्वेश्चन में कैसे हैंडल करना है तो उसके लिए देखो लिमिट तो माइनस वन से वन है, तो लग रहा होगा देख के कि पी सेवन यूज होगा, लेकिन पी सेवन यूज करोगे तो इसमें कुछ हमें मिलने नहीं जा रहा है। तो उस केस में हम यहाँ पे यूज करेंगे, उस केस में हम यहाँ पे यूज कर लेते हैं पी फोर। पी फोर क्या कहता है, using P four, P four कहता है integration zero to a, actually हम इसमें पी थ्री यूज करते हैं, b to a f x d x, ये होगा b to a f a plus b minus x d x, ये होता है पी, पी थ्री। बच्चों इसमें हम पी थ्री यूज करेंगे क्योंकि लोअर लिमिट क्या है, जीरो नहीं हो रहा है, लोअर लिमिट कुछ है तो बी मान लिया, अपर लिमिट को ए मान लिया। तो होता क्या है पी थ्री में इन दोनों को प्लस करके माइनस एक्स से रिप्लेस करते हैं एक्स वाले पॉइंट पे। ठीक है बच्चों, तो हम यूज करते हैं। अब क्या होगा, ये आई की वैल्यू जो होगी ये होगी minus one to one three, इन दोनों को प्लस करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो माइनस एक्स से रिप्लेस कर दिया इसको, one plus four tan to power minus x d x. Further इसको लिखेंगे माइनस वन से वन, ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर और ये हो गया वन प्लस माइनस बाहर आ गया four to power minus tan x, क्योंकि tan minus theta equals to tan theta होता है डी एक्स। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, ये थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं one by four to power tan x minus one to one d x. Further LCM लेंगे अगर तो ये ऐसे लिखा जा सकता है, ये ऊपर आ जाएगा और नीचे हो जाएगा four to power tan x plus one. ठीक है बच्चों, अब ये हमारा हो गया, ये फर्स्ट इक्वेशन होता है पता है आपको, और ये हमारा हो गया सेकेंड इक्वेशन। फर्स्ट और सेकेंड को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा two I minus one to one three x square one plus four to power tan x plus three x square four to power tan x one plus four to power tan x d x, ये हो गया। अब इसमें करेंगे क्या, इसमें हम करेंगे इसमें से कॉमन निकाल लेंगे, ये एलसीएम ले लो, one plus four to power tan x, यहाँ से थ्री एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लिया तो one plus four to power tan x d x हो गया, ये हो गया माइनस वन से वन, ये हो गया टू आई, ये कैंसिल हो गया, ये हो गया हमारा three x square minus one से one three x square d x, three बाहर हो गया x cube by three cancel हो गया, माइनस वन से one two I. It implies two I equals to one यहाँ पर रखेंगे, पुट करेंगे, put one here minus minus one to power three, तो ये हो गया हमारा वन माइनस वन तो प्लस वन होगा, one plus one that is two, two I equals to two, तो आई क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो वन हमारा आंसर है इसका। ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है, zero to two pi integrate करना है, three to power sine x one plus three to power sine x d x. बच्चों इसमें भी हम सिंस ये लोअर लिमिट जीरो है तो इसमें हम यूजिंग पी फोर करेंगे, पी फोर यूज करेंगे, using P four, P four ये है zero to a f x d x Equals to zero to a f a minus x d x. So ये हो गया I zero to two pi three to power sine two pi minus x upon one plus three sine two pi minus x d x, जो कि फर्दर हो जाएगा zero to two pi three to power sine two pi पे चेंज नहीं होता, साइन साइन ही रहेगा, और एक्स क्वाड्रेंट हो जाएगा फोर तो उसमें माइनस होता है। सिमिलरली यहाँ पे one plus three to power minus sine x d x हो जाएगा। अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं, one by three to power sine x, इसको लिख सकते हैं one plus one by three to power sine x, zero to two pi d x, यहाँ पे आई हो गया। सो I equals to हो जाएगा ज़ीरो टू टू पाई, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा three to power sine x plus one, ये एलसीएम लिया, नीचे से ये कट करा दिया, ठीक है। ये हो गया हमारा इक्वेशन टू, ये फर्स्ट होता है। अब दोनों को ऐड कर लेते हैं, वन प्लस टू, तो ये आई है, ये आई है, टू आई हो गया और ये टू आई हो गया। इसको इसको प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, three to power sine x one plus three to power sine x plus one upon one plus three to power sine x, एक साथ ले लिया आ, जो हमारा इंटीग्रेंड था। अब इसको प्लस करेंगे तो ये सिंपली एलसीएम में आएगा यही one plus three to power sine x, और ये हो जाएगा three to power sine x plus one d x, ये हो जाएगा हमारा लिमिट हमने छोड़ दिया था, इसको लिखेंगे ज़ीरो टू टू पाई, और ये दोनों कट गया तो ये हो जाएगा वन, वन का होता है इंटीग्रेशन एक्स और जीरो से टू पाई लेना है तो ये हो गया x limit zero to zero to two pi equals to two I, two pi रखो, two pi two two cancel out हो गया, आई की वैल्यू हो जाएगी पाई। ये हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसको हम ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे। हालांकि ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी आया हुआ है बोर्ड में। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये फंक्शन है f x k cos x pi upon pi minus two x, x is not equal to pi by two, और इसी की वैल्यू थ्री है जब x equal to pi by two, बोला है ये कंटिन्यूस है पाई बाई टू पे, then के की वैल्यू निकालनी है। तो फंक्शन को हम पहले क्या करते हैं, थोड़ा डिफाइन कर लेते हैं। ये हो जाएगा k cos x upon pi minus two x, और यहाँ पे x is less than pi by two लिखेंगे और X is greater than pi by two. इसका मतलब ये हुआ x की वैल्यू पाई बाई टू नहीं है, पाई बाई टू से छोटी हो सकती है और बड़ी हो सकती है, ठीक है। और इसी की वैल्यू थ्री होगी जब x क्या होगा पाई बाई टू, ठीक है। इतना क्लियर है। अब बच्चों देखो क्या करते हैं, हमें कॉन्टिन्यूटी चेक करने के लिए क्या करना होता है, ये वैल्यू उठा के इसमें रखनी होती है। तो ये वैल्यू जब उठा के यहाँ पर रखेंगे तो देखो क्या हो रहा है, k cos pi by two upon pi minus two pi by two. तो ये हो गया k into zero, pi cos pi की वैल्यू जीरो होती है, अब पाई माइनस पाई जो कि हो गया zero, zero by zero form आ रहा है। जब ये जीरो बाई जीरो फॉर्म आया है तो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ जिसको बोलते हैं एल हॉस्पिटल रूल। हॉस्पिटल लिखा जाता है, हॉस्पिटल्स बोला जाता है, हॉस्पिटल्स रूल। इसमें क्या होता है, ऊपर वाले को जो हमारा न्यूमरेटर है उसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है और नीचे वाले को अलग से x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। दोनों में क्वोशेंट रूल यूज नहीं करना है। ध्यान से सुनिए आप लोग, ऊपर वाले को अलग से डिफ्रेंशिएट, ये वाला जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे अलग से और डिनोमिनेटर को अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे और दोनों का जो पोजीशन होगा वहीं पर रखेंगे। सो, इसका डिफ्रेंशिएशन कितना हो गया, के कॉस एक्स का, के बाहर आ गया कॉस, कॉस एक्स का हो गया माइनस साइन एक्स, पाई का जीरो हो गया कांस्टेंट है, इसका हो गया माइनस टू। अब ये वैल्यू पाई बाई टू यहाँ पे पुट करेंगे, ये माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, k by two sine pi by two, sine pi by two one होता है तो के बाई टू आया इसकी वैल्यू, और पाई बाई टू पे वैल्यू थ्री है। तो अगर ये कंटिन्यू बोला है, ये कंटिन्यूस है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट, लेफ्ट और राइट की वैल्यू तो यही है, ठीक है, और पाई बाई टू तीनों की वैल्यू सेम होनी चाहिए। तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा के बाई टू की वैल्यू जो होगी वो होगी थ्री के इक्वल, सो के की वैल्यू हो जाएगी सिक्स।